स्पाइस जेट जी जवाब दोगे जरा कि आपका जो क्रेटिट शेल फसिलिटी है यानि पैसे ना रिफंड करने वाली जो फसिलिटी है वो ओपन एंडिड क्यों नहीं है आप जब टिकेट की प्राइस बढ़ जाएगी तब लोगों को अपना क्रेटिट शेल का पैसा देखना और फिर स्पाइस जेट से शेयर करके ये सवाल पूछेंगे हम सब हम नहीं कहरें स्पाइस जेट गलत है कह रहा हूं मैं यह कह रहा हूं स्पाइस जवाब तो दे दो ये लटका लटका के जब आपको सूट करेगा तब आप लोगों का क्रेडिट शेल का पैसा जवाब देने में एक और थेंक्यू वीडियो भी बना दूंगा यार एसी कोई बात नहीं है दर्शको ध्यान से देखो वीडियो और पूरा शेयर करना इस वीडियो को जै जंता ठोको शेयर देखो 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 लाविन उट सर आम प्रेस टीवी मेरे को आप से ए अभी फ्लाइट बन तो फ्लाइट कैंसल हो गया तो मैंने इसलिए स्पाइस रड़ वालों को मैसेज किया कि मेरे को रिफंड करो पैसा या फिर टिकेट देदो तो मैंने बोलोक बोला टिकेट आप करवा लो वो पैसा क्रेडिट शेल पहोगा मगर उन्होंने कंडिशन दि जादी आप बुकिंग कर सकते हो मगर मेरा कहना यह है आज जो टिकेट 4-5,000-6,000 के अंदर दिखा रहा है वो टिकेट 18 तारिक के बाद 9-10,000 हो चाहिएगा जो टिकेट मुझे अभी कम प्राइस में मिल रहा है वो इटिकेट के लिए मैं क्यों एक्स्ट्रा पेए करूँ मेरे तरह हर एक स्पाइस जेट का कस्टुम उनको भी यह मदद चाहिए होगा जो पता है बहुत जन समझ नहीं पाया होंगे या फिर बहुत जन समझ भी गए होंगे तो सही से नहीं आ पा रहे है क्योंकि मैंने दुसरे यह रेंज से भी चेक किया इंडिगो से चेक किया इ पार एक के बाद वो में क्यू करूं यह तीन दिन का एक्स्ट्रा पैसा आएगा वो में क्यू एक्स्ट्रा पे करूं तैंक यू दोस्तों रॉबिनुट सार प्लीज मदद करिए